नमस्कार साथियों, एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मैं आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। साथियों, दीक्षा ऐप पर जो कार्य पुस्तिका का जो ट्रेनिंग है वो हम कर रहे हैं या फिर हम उसको पूर्ण कर चुके हैं। तो उस संबंध में वो कार्य हमें विद्यालय स्तर पर किस प्रकार से करना है, आइए इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं। विद्यालय के स्तर पर वितरण के तीन मुख्य चरण। साथियों, जो हमारी workbook होगी वो तीन प्रकार की होगी और उसका वितरण भी हमें किस प्रकार से करना है, आइए देखते हैं। अब तक प्रशिक्षण में हमने निम्न बिंदुओं के बारे में जाना। जो ट्रेनिंग है उसमें हमने क्या क्या जाना साथियों, कक्षा स्तर से न्यून स्तर के विद्यार्थियों पर ध्यान देने की आवश्यकता के कारण हमने जान लिए। विभिन्न दक्षताओं में विद्यार्थियों का प्रदर्शन किस प्रकार से है वो हमने जान लिया और कार्यपुस्तिका की अवधारणा क्या है, ये सारी चीज़ें हम ट्रेनिंग में जान चुके हैं। इसके अलावा यह प्रशिक्षण मॉड्यूल आपको इस समय में कार्यपुस्तिका का सर्वोत्तम प्रयोग करने की विधि के बारे में बताएगा। विद्यार्थियों को कार्यपुस्तिका कैसे बांटें, विद्यार्थियों को घर से ही कार्यपुस्तिका के माध्यम से कैसे पढ़ाई से जोड़ें। साथियों में करना क्या है आप देख सकते हैं एक चित्र के माध्यम से। पाठ्य पुस्तिका, कार्य पुस्तिका और समय सारणी। सबसे पहले हमें कार्य पुस्तिका का वितरण करना है, साथ ही शिक्षकों द्वारा फ़ोन कॉल, हमें अभिभावकों को फ़ोन के माध्यम से भी लगातार हमें संपर्क में रहना है और उनकी समस्याओं का निदान करना है। और workbook को किस प्रकार से बच्चे सीखेंगे, उसको किस प्रकार से भरेंगे, ये जानकारी भी हमें दे देनी है। और इस्माइल शिक्षा दर्शन कार्यक्रम के द्वारा तो ऑनलाइन जो डेली सामग्री भेजी जाती है बच्चे वो देख ही रहे हैं। विद्यार्थियों के सीखने के स्तर के अनुसार तीन प्रकार की कार्यपुस्तिकाओं का निर्माण किया गया है, साथी, सीख और समर्थ। आप देख सकते हैं जो साथी कार्य पुस्तिका है कक्षा एक और दो की दक्षताओं पर आधारित ये workbook है गणित की। ऐसे ही सीख है कक्षा तीन और चार की दक्षताओं पर आधारित, और ऐसे ही समर्थ है गणित कक्षा पाँच और छः, कक्षा पाँच और छः की दक्षताओं पर आधारित। वर्तमान में हिंदी एवं गणित की कार्यपुस्तिका का वितरण हो रहा है, जल्द ही अंग्रेजी की कार्यपुस्तिका का वितरण होगा। जी हाँ साथियों, हमारे विद्यालय में हिंदी और गणित की कार्यपुस्तिका हमको मिल गई होंगी या फिर बहुत जल्द मिल जाएंगी। और इसके बाद में तुरंत ही हमें अंग्रेजी की workbook भी बहुत ही जल्द हमें विद्यालय में देखने को मिलेगी। ये सब हमें बच्चों को देनी है।
कक्षा तीन या चार में नामांकित विद्यार्थी, अगर कोई बच्चा कक्षा तीन में या चार में है तो उसको देनी है हमें साथी नाम की workbook देनी है। यहाँ पर लिखा हुआ है grade three four student at learning level first and second. जो बच्चा अभी लर्निंग के लेवल के फर्स्ट में है, यानी कि बहुत उसका शैक्षणिक स्तर न्यून है या फिर थोड़ा सही है, लेवल टू में है, तो हमें उसको साथी workbook देनी है। इसके बाद आता है कक्षा पाँच या कक्षा छः में नामांकित विद्यार्थी, उनको हमें साथी देनी है अगर वो लर्निंग लेवल फर्स्ट या सेकंड में है। इसके बाद में वो थोड़ा सीख जाता है तो हमें सीख वाली जो कार्य पुस्तिका होगी वो हमें दे देनी है और इसका लेवल होगा तीन और चार। तो ये कक्षा पाँच और छः के लिए होगी साथियों। इसी प्रकार कक्षा सात या आठ में नामांकित विद्यार्थी, अगर बच्चा कमज़ोर है तो उसको साथी देनी है। अगर उसका लेवल जो लर्निंग का लेवल है वो पहला या दूसरा है। इसके बाद में हमें सीख वाली कार्य पुस्तिका देनी है। अगर उसका लेवल थोड़ा बढ़ गया है, वो बच्चा तीसरे चौथे लेवल पर आ गया है और इसके बाद हमें समर्थ नाम की कार्य पुस्तिका देनी है। इससे इसमें बच्चा थोड़ा आगे बढ़ जाता है, उसका शैक्षणिक सुधार हो जाता है, तो हमें ये कार्य पुस्तिका देनी है। विद्यालय में कार्य पुस्तिका वितरण के मुख्य चरण, सबसे पहले हमें विद्यार्थियों की पहचान करनी है, फिर इसके बाद वितरण की प्लानिंग और उसके बाद वितरण के दौरान अभिभावकों से बातचीत। साथियों, ये किस प्रकार करनी है इसका डिटेल वीडियो बनाया जा चुका है, आप जाकर देख सकते हैं। उस वीडियो में एक एक स्टेप को बहुत ही बारीकी से समझाया गया है कि आपको विद्यालय स्तर पर कौन-कौन से कार्य करने हैं और उसका रिकॉर्ड किस प्रकार से रखना है। आइए थोड़ी बहुत चर्चा इस वीडियो में भी कर लेते हैं। सबसे पहले हमें विद्यार्थियों की पहचान करनी है। एक लिंक है साथियों, वो आपके पास में आ गया होगा, नहीं आया है तो आप उस जो पुराना वीडियो है आप जाकर देखेंगे, उसमें बताया गया है लिंक के बारे में। आप जैसे ही वो लिंक टाइप करेंगे तो गुणवत्ता दिवस के आधार पर बच्चों की लिस्ट आपके विद्यालय की आपके सामने आ जाएगी और उस लिस्ट को हमें सेव कर लेना है, उसी आधार पर हमें रिकॉर्ड बनाना है। विद्यार्थियों की पहचान करना और कार्यपुस्तिका आवंटन का रिकॉर्ड संधारित रखना। इसके बाद में हमें वितरण की प्लानिंग करनी है, समय सारणी को कार्यपुस्तिका के साथ रखना है और अभिभावकों को बुलाना है, साथ ही साथ उनको समझा देना है कि बच्चों से किस प्रकार से कार्य करवाना है। ये कार्य होगा वितरण की प्लानिंग का। फिर इसके बाद आता है वितरण के दौरान अभिभावकों से बातचीत। जब हम कार्यपुस्तिका का वितरण करेंगे तो हमें अभिभावकों से बातचीत करनी है और उनके हस्ताक्षर भी हमें लेने हैं। एक रजिस्टर बनेगा जिसमें कक्षा होगी, नाम होगा और संबंधित शिक्षक का नाम होगा और अभिभावक के हस्ताक्षर होंगे। ये हस्ताक्षर हमें करवा लेने हैं। साथ ही साथ हमारे जो संस्था प्रधान होंगे उस, उसके उनके भी हस्ताक्षर होंगे, वो भी हमें करवा लेने हैं। अभिभावकों को कार्यपुस्तिका एवं समय सारणी के उपयोग के बारे में बताना, विद्यालय स्तर पर शाला दर्पण में डाटा एंट्री करना और जो भी डाटा होंगे हमें शाला दर्पण पर उसकी एंट्री करनी होगी। एंट्री का वीडियो भी बहुत जल्द बना दिया जाएगा साथियों, आप हमसे जुड़े रहिए। और इसके अलावा जो समय सारणी है वो पहले ही हमने बांट दी है। अगर आपने नहीं दी है बच्चों को तो समय सारणी दे दें। समय सारणी किस प्रकार से आपको वितरित करनी है इस संबंध में भी वीडियो है, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो साथियों, इस प्रकार हमारा कार्य पूरा होता है। हमें तीन स्टेप में सारे कार्य कर लेने हैं। इस वीडियो में इतना ही। साथियों, आपके सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।